मध्य प्रदेश में कोरोना की तीसरी लहर को लेकर संकट बढ़ गया है। हाल ही में अरविंदो हॉस्पिटल में जीनोम सीक्वेंसिंग द्वारा जांच के बाद पता चला है कि इंदौर में ओमिक्रॉन के नौ केस हो गए हैं। फिर भी सरकार ओमिक्रॉन की जांच के सैंपल इंदौर में प्राइवेट लैब पर न भेजकर दिल्ली या दूसरे शहर भेज रही है, जबकि जीनोम सीक्वेंसिंग की जांच की सुविधा इंदौर के प्राइवेट लैब में भी उपलब्ध है। लेकिन प्राइवेट लैब पर भरोसा नहीं होने का हवाला देकर इसे टाला जा रहा है। सरकार को महज इतना भरोसा है कि उसने इस लैब में मात्र पंद्रह ही सैंपल भिजवाए, जबकि शेष सभी सैंपल दिल्ली या दूसरे शहर भेजे जा रहे हैं, जहां से महीने भर में रिपोर्ट नहीं आ पा रही है। इधर इंदौर के अरबिंदो मेडिकल कॉलेज के डायरेक्टर का कहना है कि संक्रमित होने वाले लोग आरटीपीसीआर के आधार पर आठ से नौ हज़ार रुपये के बीच ये टेस्ट कराकर वेरिएंट की जानकारी पा सकेंगे और अगर सरकार भी टेस्ट के लिए सैंपल भेजेगी तो हम तीन से चार दिन में रिपोर्ट दे देंगे। न्यू जीनोम सीक्वेंसिंग की मशीन से हम संक्रमित के वेरिएंट का पता लगा पाएंगे। उन्होंने ये भी कहा कि लोग डायरेक्ट भी जांच करा सकते हैं, जिसकी परमिशन भी हमने एनसीसीएस पुणे से ली है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.